हेलो स्टुडेंट कमेश्टरी के एक और इंपोर्टेंट वीडियो में आपका स्वागत है तो स्टुडेंट इस वीडियो में हम और्गेनिक कमेश्टरी के चार महत्वड नेम रियक्शन्स को देखेंगे वो भी एक ही वीडियो में तो स्टुडेंट नेम रियक्शन्स आप इसमिट अभकिरिया, चौथा है कारविल एमीन अभकिरिया तो student organic chemistry में इसमें मैंने चार अलग-अलग लेशन से चार important name reactions लिये हैं तो एक-एक को हम step by step reaction के साथ समझेंगे तो इस वीडियो को आप last तक देखते रहिएगा तो student एक ही वीडियो में आपका चारो name reaction किलियर हो जाएगा तो चलिए student सबसे पहला name reaction देखते हैं जो की first lesson से है जिसका नाम है हाईलो एलकेन तथा हाईलो एरीन ये reaction है बच्चो उड्स अभकिरिया उड्स अभकिरिया में होता क्या है simply मैं आपको समझा दू student reaction के साथ तो सबसे पहले आप लोग कुछ देख लीजिए जो reaction से संबंदित है देखे student जब एलकील हैलाइड की सोडियम धात उसे किरिया सुसक इथर की उपस्थिती में कराई जाती है तो एलकेन बनता है अब बच्चो यहाँ पर तीन पॉइंट आये है नमबर वन है बच्चो अलकील हैलाइड चारोफ किरियों को लाज तक देखिएगा दूसरा है बच्चो सोडियम धातू तीसरा है बच्चो सुसक इथर ठीक है इसकी उपस्थिती में कराईगे तो संस्थिती सब्सक्रेक्स अलकीГा है अब ऑउचन आयोडीन चैर्ण रेत को पता होगा आयोडीन है ठीक कुछ भी अम भी अल्वोजन यहाँ लिख सकते हैं तो हमने इहाँ पर यह लिख दिया चलिए हमरी एक्शन करते हैं समझ में आजाएगा ठीक है तो उड्स अब किरिया होता क्या है एलकील हैडाइड की जब हम सोडियम की उपस्तिति में तो एलकेन बनेगा ठीक है और इसी को हम कहते हैं उड्स अब किरिया तो इस्टुडेंट हम लेखते हैं इसका रियक्शन यहाँ पर आर ई लिख देते हैं ताकि आप लोग आर इसको भी आपको लेना है बराबर मात्रा में ठीक है हमने लगा दिया है Brysout का निशान जो की लगाए грs जाता है आपको पता होगा ठीक है और इसके ऊपर हमें क्या लिखना इसके ऊपर हमें लिख देना आ इत्हर कियोंकि हम इसी की उपस्तिती में तो करार हैं यह दिय अब हमने स्टूडेंट इथर लिखा अब बनेगा क्या हमारा देखिए सबसे पहले 2RX प्लस 2NA है हमें बनाना है एलकेन तो एलकेन का फार्मुला होगा बच्चो आर आर 2R हमारा यहां पर कंप्लीट होगा देखिए इधर 2R था इधर भी 2R हो गया ठीक है और हमारा क्या बनेगा बच्चो NA अब एक्स बच्चो दो है तो यहां पर भी हम दो लिख देते हैं ठीक है तो हमारा हो जाएगा सिंपल स्टूडेंट 2NAX है समझ में आया चलिए एक बार पुनाह देखते हैं जब हमने एलकील हैलाइड RX के दो मॉलिख लेकर सोडियम कम से किरिया कराई सोडियम के दो मॉलिक्यूल से तो इथर की उपस्तिति में हमने तो यह बना इस्टूडेंट एलकेन यिश का नाम है आपके एलकेन और यह है सोडियम हाइलाइड ठीक है अब चलिए हम इस पर स्टूडेंट रख कर देखते हैं जो योगी खैमारे उनको रख कर देखते हैं जैसे आर एक्स के अस्थान पर मैंने आपको बताया था कि चिल ले सकते हैं से लिए सकते हैं थे समझाज लती संघ और 20 न ईले लिया जैसके ऑपर लिया है इसी के अपको ले रहा हूँ है स्टूड़ मैं इसको ले रहा हूं कि पट्रू आब सुपाउंड रख कर बतारा हूं अब देखिव हैं इस के स्वर्ण आपको कितने और प्लस टू एन ए आई आप चलिए यहां पर थोड़ा सा नाम इनका लिख देते हैं यह बत्यों मेथिल आयोडाइड मेथिल ऑइड आयोडाइड ठीक है जो की एक क्या है आयोडाइड यहां बलग दिजिए ये स्टुडेंट जो है एक एलकिल है ठीक है इसका नाम है स्टुडेंट एत Cin RAM ले तों मेफ एत workforce गीरिया यह olla होथी है Quebec यह हम सूडियां से किलिया कराते हैं इसर की उपर से दीर में तो एकिन बनता चलिए इसको भी समझ लेते हैं छोटी सी अब किडिया है ये भी और काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है देखिए बच्चों बिलियम संसलेशन अब किडिया क्या होती है ठीक है तो देखिए हमने लिखा है यहां पर कि किसी धात्व अलकॉकसाइड जब किसी धात्व के साथ गर्म करें इथर और उससे इथर बन जाए तो इसे हम कहते हैं बिलियम संसलेशन अब किडिया ठीक है अब इसमें दो चीजें इंपोर्टेंट हैं अलकिल हैलाइड और धात्व अलकॉकसाइड का मलब धात्व के स्थान पर हम ले सकते हैं सोडियम यह भी एक रियक्शन को इस्टूडेंट ठीक है रियक्शन कैसे करेंगे तो इस्टूडेंट मैंने आपको बताया अभी कि कोई भी आप धात्व अलकॉकसाइड ले सकते हैं जैसे मैं आपको यहां पर लेकर दिखा रहा हूं सी टू एच फाइप ओ एन ए ठीक है अब हम इसे समझ ले और एथाकसाइड के स्थान पर हमने लिग दिया अलकॉकसाइड के स्थान पर एथाकसाइड बात यहीं है स्टूडेंट यसी को हम लोगों ने हम लोगों यहां पर अप्लाई कर दिया है ठीक है आप देखें स्टूडेंट इसकी एफ कि लिए हम कराएंगे किसी हमने आपक इसकी एफ के लिए हम कड़ा देंगे C2H5IC करानी होगी तभी इस्टूडेंट बनेगा आपका क्या उत्पाद ठीक है जो आपको बनाना है इसका नाम है स्टूडेंट एथिल आयोड़ी नाम लिख लिजेगा इसका एथिल आयोड़ी हमने यहाँ पर एलकिल है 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 लिखा है इथर बनाना है हमें तो C2H5OC2H5 बन जाएगा ठीक है और प्लस आपका बन जाएगा NAI समझ में आ रहा है यह है बच्चो स्टूडेंट एथिल आयोड़ी और इसका नाम है स्टूडेंट डाई एथिल इथर हमने उपर लिख देते हैं डाई एथिल इथर ठीक है इसका ना इसके कराते हैं जैसे यह क्या स्टूडेंट एथिल आयोड़ी ची कर आते हैं स्टूडेंट है तो हमारा इसको गर्म करेंगे तो बनेगा स्टूडेंट sturdy ट क्या या इठर बनता है इसी को हम कहते हैं willing Suns और लिए यहां पर ईठर के अस्थान पर डाई यह ती रेथर बANA तो ये भी एक इथर है, तो ये होगी बिलियम संसलेशन अभिकिरिया, अब हम देखते हैं बच्चो अपना तीसरा important reaction, तो उसको देखने से पहले NAI क्या है बच्चो, sodium iodide, ठीक है, तो चलिए देखते हैं अपना तीसरा important reaction, तो student हमारा तीसरा reaction है, स्मिट अभिकिरिया, तो स् कार्बोक्सिलिक अमल की अभिकिरिया, हाइडर जोईक अमल, N3H, इसका नाम है हाइडर जोईक अमल के साथ, H2SO4 की उपस्थिती में 0 degree Celsius पर कराते हैं, तो मेथिल अमीन बनती है, और इसी अभिकिरिया को student हम कहते हैं, इसमिट अभिकिरिया, यानि कि simple है, जब किसी कार्ब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए, यहाँ पर किसी एक कार्बोक्सिलिक अमल का नाम, जैसे हमने ले लिया, CS3COOH, इसका नाम है student acetic अमल, और प्लस N3H, क्या है student, हाइडर जोईक अमल, जैसे मैंने यहाँ पर बताया था, N3H, हाइडर जोईक अमल के साथ, ठीक है, हम 2S4 की उपस्तिती में, ठीक है, तो हमारा बनेगा क्या student, अब समझे यहाँ पर, हमारा बनेगा मेथिलमीन CS3NH2, ठीक है, और प्लस CO2 प्लस N2, कैसे बनेगा, चलिए समझते है, N2, देखे, कितने कार्बन है, हम इसे अभी गिंती करेंगे, इसका नाम है acetic अमल, और इनका नाम है student, hydrozoic, हम लिए उपर देखिएगा, ठीक है, और लिख लिजिएगा, इसका नाम है बच्चो, मेथिल एमीन, मेथिल एमीन, ये प्राथमिक एमीन है, ठीक है, तो देखे बच्चो, यहाँ पर, कितने कार्बन हैं, हम इसे संतुलित करते हैं, एक कार्बन, दो कार्ब नाइट्रोजन कितना है, एक दो, ठीक है, नाइट्रोजन कितना है, तीन, और यहाँ पर कितना है, एक और दो, एक तीन, यानि कि यह एक बैलेंस रियक्षन है आपका, और यही है student, आपका, इस मिट अभिकिरिया, यानि कि अगर हम सिंपली समझें, तो जब कार्बोक्सिल प्राथमिक अमलकी अभिकिरिया, हाइडरे जोईक अमलके साथ, सांध्रियस्ट्यस्टोफोर की उपस्तिती में कराई जाती है, तो मेथिल अमीन बनता है, प्राथमिक अमीन बनता है, और इसी को कहते है, इस मिट अभिकिरिया, तो यह प्राथमिक अमीन बनाने की ही बिध ठीक है बच्चो अब हम आते हैं अपने लास्ट रियक्शन पर बच्चो जिसका नाम है कारबिल एमीन अभिकिरिया ये कारबिल एमीन अभिकिरिया क्या होती है इसको समझते है ठीक है ये आपका चौथा रियक्शन है जब एथिल एमीन एथिल एमीन का फार्मूला मैं भी ब आने वाला है तो बच्छो यक्षान में हम क्या देखेंगे हम जो जो लिखा है वही लिखेंगे जब एठील एमीन ठीके तो पहले एठील एमीन का नाम आ गया तो इसको लिए लेते हैं potassium hydroxide के वो यच से कराते हैं तो क्या बनता है student मैं अभी आपको यह करके बताता हूँ ठीक है सबसे पहले जो बनेगा student वो आपका बनेगा C2H5NC ठीक है उसके बाद में हम यहाँ पर लिख देते हैं student यही reaction है आपका ठीक है मैं नीचे लिख रहा हूँ प्लस करके ताकि नाम भी आप लिख सकें 3KCl और प्लस 3H2 अब देखिए यहाँ पर बाइलेंस करना है मैं इस KOH को की हमात्रा लेंगे बच्चो तीन इसके molecule लेंगे अब देखिए बच्चो यहाँ पर आपको समझना है कि इसका नाम है एहे तिलेमीन मैं भी आपको संतोलित करके भी बताऊंगा ठीक है एहे तिल एमीन इसका नाम है बच्चो क्लोरोफ फार्म ठीक है और KOH का नाम है बच्चो को पोटासियम हाइड उड्रकसाइड और C2SO finals 5 NC इसका नाम क्या है student इसका नाम है एथिल आइसोसाइनाइड तो यही आपका बनेगा के स्टुड़ेंड यह है पोटासियम क्लॉराइड और रिश्ट्टू लृट क्लॉराइड और अ्थू यहां की स्टूडंत यह सिंपल सारी अक्सर्ण है कि जब एथील एमीन के एफ के लिया हम क्लूरोफार्म के साथ और पोटासियम हड्रोकसाइड के साथ कराएंगे तो हमारा बनेगा इथील आइसोसाEMA इड़ और पोटासियम क्लोराइड और जल बनेगा ठीक है हम सी स्टूरेंट कर लेते हैं संतुलित कारबन कितना है दो एक तीन और यहां पर इस्टूडेंट 611 ठीक है तो यह आपका एक वाइलेंस रियक्शन है तो यह स्टूडेंट था इंपॉर्टन रियक्शन जो कि था इस्टूडेंट कार्विल एमीन अपकर दिया अब वीडियो के लास्ट में मैं यही कहना चाहूंगा की स्टूडेंट अगर वीडि कि दे था इंक यू